मात्र एक चुटकी ये चीज़ खा लीजिए, शरीर से 500 से अधिक बीमारियां जड़ से ख़त्म हो जाएंगी। आपको बहुत सारे लाभ मिलेंगे। इसे बनाना भी बेहद आसान है, लेकिन आप जब इसे बनाएं तो इस बात का विशेष ध्यान रखें कि आप इसे किसी वैद्य की निगरानी में ज़रूर बनाएं या किसी आयुर्वेदाचार्य की निगरानी में, क्योंकि जो भी चीज़ें हम इसमें इस्तेमाल करने वाले हैं उनकी मात्रा सही होना और सही चीज़ का इस्तेमाल करना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि शुद्ध चीज़ है या नहीं इसका पता आपको सिर्फ एक वैद्य या फिर कोई आयुर्वेदाचार्य ही बता सकते हैं। तो चलिए जानते हैं आज की इस औषधि के बारे में, जिसे बनाना बेहद आसान है, पर अगर आप किसी की निगरानी में यानी कि किसी की सलाह के साथ बनाते हैं तो इसके मैक्सिमम बेनिफिट्स आपको मिलेंगे। आज का जो ये नुस्खा है ये आपके शरीर को बहुत मजबूती देगा, यानी कि आप कह सकते हैं शरीर को फौलाद सा मजबूत बना देगा। इसका इस्तेमाल आपने लगातार तीन महीने तक करना है और मात्र एक चुटकी इसको लेना है। ये आपको बहुत बेनिफिट्स देगा, चाहे आपको लीवर की दिक्कत हो, किडनी की दिक्कत हो, जोड़ों में दर्द रहता हो, खून की खराबी हो, स्किन से रिलेटेड समस्याएं हो, आंखों की रोशनी कमज़ोर हो, किसी भी तरह की समस्या हो, हर तरह से आपको फायदा मिलेगा। तो चलिए सबसे पहले जान लेते हैं इसके पहले इंग्रेडिएंट के बारे में जिसका आपने इस्तेमाल करना है। हालांकि ये सारी चीज़ें आपको किसी भी आयुर्वेदिक, अच्छे आयुर्वेदिक स्टोर से बहुत आसानी से मिल जाएंगी, क्योंकि जो भी चीज़ें मैं यहाँ पर इस्तेमाल करने वाली हूँ ये किसी भी अच्छे और बड़े जो आयुर्वेदिक स्टोर्स होते हैं, पुराने स्टोर्स होते हैं, उन पर आसानी से मिल जाती हैं। तो आप अपने आसपास के किसी भी स्टोर से इनको ले सकते हैं। जो ये नुस्खा है ये देसी नुस्खा है और इसमें जितनी भी चीज़ें हम इस्तेमाल करने वाले हैं वो 10-10 ग्राम की मात्रा में है। लेकिन एक ऐसी चीज़ है जिसका इस्तेमाल हम जो है बहुत ही अलग करेंगे, यानी कि उसकी मात्रा बिल्कुल अलग रहेगी। उसे मैं वीडियो के एंड में आपको बताऊंगी, इसलिए वीडियो को बिल्कुल ध्यान से देखिएगा। जो सबसे पहली चीज़ आपने इस्तेमाल करनी है वो है नागकेशर। ये आपने 10 ग्राम की मात्रा में लेना है। दूसरी जो चीज है वो है तगर, ये भी आपने 10 ग्राम की मात्रा में लेनी है। इसके अलावा आप इस्तेमाल करेंगे सौंठ का, जो कि आपको 10 ग्राम की मात्रा में लेनी है। लौंग आपने लेनी है, ये भी आपको 10 ग्राम की मात्रा में लेनी है। जो भी चीजें मैं आपको बोल रही हूँ ये सब 10-10 ग्राम की मात्रा में है, जिसकी मात्रा अलग है वो वीडियो के एंड में मैं आपको बताऊंगी। इसके अलावा शुद्ध भीमसेनी कपूर आपने लेना है। ये बहुत रेयर मिलता है, बहुत मुश्किल से मिलता है, लेकिन इसके लिए आपको वही इस्तेमाल करना है। शुद्ध भीमसेनी कपूर जो है वो आपको 10 ग्राम की मात्रा में लेना है। दालचीनी की लेनी है आपने 10 ग्राम की मात्रा में। जायफल लेंगे और छोटी पीपली लेंगे, ये दोनों ही चीजें आप 10-10 ग्राम की मात्रा में लेंगे। इसके अलावा जो अगली चीज है वो है वंशलोचन। ये भी बहुत आसानी से किसी भी आयुर्वेदिक स्टोर पर आपको मिल जाएगा, तो ये भी 10 ग्राम की मात्रा में लेना है। सफेद चंदन लेना है आपने, ये भी 10 ग्राम की मात्रा में लेना है। वही चंदन जिसका हम टीका लगाते हैं, सफेद चंदन 10 ग्राम की मात्रा में आपको लेना है। छोटी इलायची लेंगे 10 ग्राम की मात्रा में। नेत्रबाला आता है वो भी आपको 10 ग्राम की मात्रा में लेना है। नीलोफर के फूल लेने हैं, ये भी 10 ग्राम की मात्रा में आपको इस्तेमाल करने हैं। कंकोल मिर्च लेनी है, ये काली मिर्च से थोड़ी बड़ी होती है, कंकोल मिर्च, इन्हें भी आपने 10 ग्राम की मात्रा में लेना है। खस लेनी है आपने 10 ग्राम की मात्रा में। बाल झड़ लेनी है आपने 10 ग्राम की मात्रा में। और इसके अलावा आप लेंगे काला जीरा, ये भी आपने 10 ग्राम की मात्रा में लेनी है।
जितनी भी चीज़ें मैंने आपको बताई हैं इन सब की मात्रा सेम है, सबको 10-10 ग्राम की मात्रा में आपने लेना है। और साथ में जो अगली चीज़ हम जो बताने वाले हैं वो आपने इस्तेमाल करनी है, वो है यहाँ पर धागा मिश्री। ये यहाँ पर आपने 90 ग्राम लेनी है। इन सारी चीज़ों को पीस करके आपने पाउडर बना लेना है और पाउडर बना करके किसी कांच की शीशी में भरकर रख लेना है। अब आपने क्या करना है, इसको मात्र एक चुटकी या 3 ग्राम की मात्रा में आपने लेना है ताजे पानी के साथ में। सुबह समय के समय में भी ले सकते हैं और रात्रि के समय में भी ले सकते हैं, ये आप पर डिपेंड करता है, या दिन में 2 बार भी इसको 3-3 ग्राम की मात्रा में लिया जा सकता है और लगातार 3 महीने तक आपने लेना है। ये अगर आपको वात की समस्या है, जोड़ों में दर्द रहता है या मांसपेशियों का दर्द है, कमर घुटने किसी भी तरह का वात का दर्द है, उसमें लाभ देगा। पित्त की समस्या है, पेट में गैस, एसिडिटी, ब्लॉटिंग, खाना ना पचना, इस तरह की कोई भी दिक्कत है तो उसमें लाभ देगा। और अगर आपको कफ की समस्या है, दमा, अस्थमा, साइनस या सर दर्द, माइग्रेन, इस तरह की कोई भी दिक्कत है तो उसमें भी आपको लाभ मिलेगा। यानी कि वात बिगड़ने से, पित्त बिगड़ने से और कफ के बिगड़ने से ही हमारे शरीर में जो है बीमारियां आती हैं। ये बैलेंस रहते हैं तो हम निरोगी रहते हैं और इनमें ये अगर जो है बिगड़ते हैं तो हमारे शरीर में दिक्कतें आती हैं। तो ये इन तीनों को ही नियंत्रित करने का काम करेगा, आपके लिए बहुत ज़्यादा फायदेमंद है, आपके शरीर के लिए बेहद अच्छा है। और मैं आपको बता दूं, ये मेरा नुस्खा नहीं है, ये वैद्य आनंद जी का नुस्खा है। वो अपने एक्सपीरियंस से बताते हैं कि ये बहुत फायदेमंद है। वात के रोग हों, पित्त के रोग हों या कफ के रोग हों, इन सब के लिए काफ़ी फायदेमंद रहता है। तो आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, लेकिन किसी चिकित्सक या आयुर्वेदाचार्य की सलाह के साथ ही इसका इस्तेमाल करें। उम्मीद करती हूँ आज की ये जानकारी आपको पसंद आएगी होगी। अच्छी लगी है तो लाइक और शेयर जरूर कीजिएगा सभी के साथ में। चलिए फिर मिलेंगे किसी नई जानकारी के साथ, तब तक अपना बहुत ख्याल रखें, हंसते मुस्कुराते रहें। Stay healthy, stay happy, bye bye.